यह सोडशी मंत्र है जिसके 16 आक्षर है मैंने सुले बताया था कि जो 16 साल की है वह सोडशी है जो हमेशा 16 साल की ही रहती है आज 25 साल बाद भी सोडशी ही रहेगी और सोडशी की पहिचान यह है कि जिसका पूरी तरह से बच्पन गया नहीं हो और बच्पन देरे देरे जा रहा हो और योवन बबेपाम आ रहा हो ऐसी स्टेज को सोडशी कहा गया है सास्त में पूरा वर्ण है कि सोडशी कहता प्रे क्या बीस साल के बाद तो पूरा योवन ही आ जाता है बरबडाता हुआ आवाज करता हुआ चीकता और चिलाता हुआ मगर सोडश वर्ष में बच्पन पूरी तरह से जाता नहीं और पूरी तरह से दीरे दीरे यो बनाता है जिसके चैरे पर एक बोलापन है एक सहज मुस्कान है वह स्वंद्री की परिवास अभी है सोडशी की मैं उस महाविद्या सोडशी की बात करता हुआ जो सोला स्रंगा जिसकी साधना के सोला अक्षर है और इस मंत्र को निरंतर बिना विस्राम किये मंत्र जाप करना है एक पूरा चक्र ले लेना है इस मंत्र को रिपीट करने का ये मूल चिंतन है जैसे आप गात्री मंत्र को अंभूर वस्वाह तस्वीत्र वरेनियम बर्गोदेवश्य धी मही यहां बीच में आपका अंतराल है इस मंत्राल नहीं होता है और प्रचोग दयात अंभूर वह स्वफिर उखते हैं इसमें कु यह साधना जो पैकेट आपने लिया याँ भी साधना कर सकते हैं और यह साधना घर पर जाके कर सकते हैं यह चाहिक प्रहुर प्रहर तक मंत्र जाब प्रहर 24 मुनिट का होता है प्रहर की तीन भरीवासा है प्रहर के तीन अर्थ है एक टो चार प्रहर का मतलब है प्रूरी रात को चार भागों बाट लेना उसको भी पहला प्रहर और जोतिस की दश्टी से एक पहर चौबीस मिनिट का होता है इसका मतलब चौबीस दुआर्टाली सो बारा साथ एक गंटे की साथ में है एक गंटा अगर निस कंटिलूस उस मंत्र जाप को करें और यह बहुत ही इजी और संबव है इसमें कोई डिफिकल्टी नहीं है एक गंटे तक आप दोष सकते हैं अगर मिस्चर कर लें कि नहीं मैं उसके पहले हिलूंगा नहीं मिशकर भभाव से करूंगा ही और एक गंटे के बाद गारंटी के साथ आपको सामने विम्मिस पस्टो करने का मतलब है रोज एक माला मंत्र जाप चाए पांच मिन्ट साथ मिन्ट दस मिनट चौबीस मिनट या बारा मिनट या च्छे मिनट उसी कम से कि मंत्र के अक्षर में लिखा देता हूँ कि इस मंत्र के त्ञें और तीन जेखेन हैं थीन मंट हैं तीन जगे आपको मोग के धनी के साथ बोलना है बाकी कहीं पर भी कोई अलग धनी नहीं क्योंकि स्वर या केवल विंज विंजन अपने आप में सिधाई स्वर करुकं कोई कहते है अ हमें सब्सक्राइब से बोला जाता है को गड़ यह कंठ के बिना आप नउन्ट को फुकर ले यह आवाज यदक इना सकते हैं दिखन का सकते हैं और और जा जो जो यह यह दांतों से ही बोला जा सकता है अगर दांट जिसके नहीं होते हों सही रंसक्षा नहीं बोल सकते हैं और पाफ़ बाबभमा के लिए अनिवार यह है कि आपके दोनों वोट मिले बिना वोटों को मिला यह आप फ़बह बोले नहीं को बोल सकते हैं जौ बोल सकते हैं पूरा चिंतन है कि कौन से धुनी कहां से बोली जाए इसलिए अब आप इस कंफ्यूज में मत पड़िए कि यह कव मेरा कंठ से निकल रहा है कि कहां से निकल रहा है गुरु जी ने कंठ मंठ बता दिया यह बीच में अड़ंगा डाल दिया वाकिए सब गुरुजी बता देब फिस में अड़ंगा ज tast necess का बिन दाभार लिया हो और जिदि आपके दांट नहीं हो तो फिर मैं ता आपको सौंदर युक्त बनने के लिए कहा है कि आप पूरे रशिक बन करके ठीक उसी प्रकार से साथ ना करें जैसा मैंने बताया है मस्ती के साथ गरवाले भी देखें आपके बच्चे बच्चे तो मालूम पड़े कि कुछ सीख की आए है ने तो उनको मालूम ही क्या पड़ेगा कि अब पिता जी अब बिल्कुल सही है फिट अब इनको सीधा या तो पागल खाने में डालना पड़ेगा या जंजीरों में जकरना बढ़ेगा ये साथा क्या हो गए है और गारंटी के साथ अपते बर में तुमारी पत्नी का पत्र मेरे पास आ जाएगा कि गुरुजी किसी का घर बरबात नहीं करना चाहिए आपको हमने आपका कुछ बिगाड़ा नहीं है ये गागरा ओड़ना पहन पहन के क्या कर रहे हैं आपको पूर्ण मैंने कहा कि आपको पूर्ण पूरुस युक तो बैठना है और आसन कुछ भी हो दीप कैसा यह हो या नहीं हो अगरबती हो या नहीं हो दिशा कौन सी इसमें कुछ नहीं इसमें केवल इन वर्णों को कंटिनुस बोलने की क्षमता है बसक्राइब और दोन रूण यंत्र आपके बिलकूल सामनी हो क्योंकि उस यंत्र की तंकार ध्मीट आप गारण 두क के साथ सुनेंगे ही कहां सुनेंगे जब आपका उस पूरे 24 मिनट के बाद आवाज बिलकूल उस यंत्र में से सुनेंगे ही यह गारण ध्यृति क्योंकिती एगम है टॉप साइलेंस होगी तो मावाद सुन सकेंगे इस लिए क्रोध मुद्रा वे बैठ करके नेत्रों के मादिम से उंगलियों के मादिम से वीरा सुन में बैठते हुए इस मंतर जाप को करना है मंतर में अपने गुरु मुख से बोलना चाहिए इसने सुना लेता हूँ बाकि आप बोर्ड पर देख ले एंग और लो रीम सा को लो व एंग लो को सा रीम पा न रीम इसमें तीन रीम है मैंने बताया कि तीन इसमें वर्ण में नियाश है जब मैं अगर इनकी एक एक अक्षर को अगर आपके सामने भ्याक्षा करूँ तो परते एक अक्षर एक सौंदरिक की परिवासा को इसमस्ट कर रहा है और संक्राचारी ने अपने 51 स्लोकों में प्रतियक अक्षर को लेकर के बताया है कि काजल अगर लगाया जा तो कैसे लगाया जाता है काजल का मतलब अतात्परी क्या है अब उसके बुढार फिर और अलगे खैट इस मंत्र का आप को उच्चारण करना चाहिए और इस मंत्र के माध्यम से ही नमारे राजिस्थान में एक दोहा है और दोहा ये है कि सेह गमन शेयर जिस रास्ते से जाता है पीछा नहीं मुझता सिकारी साम शामने आता तो सिकारीं के ओपर जबटा मैंके आगे निकल जाता है इसलिए सेरे ढ है कुट्टा्र मुड़ सकता है शे नहीं भागेगा equival कुंदुक लिए आप सामने खड़ें तब आपके ऊपर से छलांग लगा की जाएगा वो शीय गमन सुपुर्स वचन भलादमी एक बार बोल दिया एक वारी बोलेगा दूसरी बार नहीं बोले और कदली फले एक बार तिरिया तेल हमीरत चड़े नदूजी बार दूसरी बार यह आपके जीवन की एक अध्विती साधना है क्योंकि इसलिए अध्विती साधना है कि यदि हम आगे का पूरा जीवन आनंद के साथ व्यतीर करना चाहें यदि आप रोग जुक्त, अभाव जुक्त, दुख जुक्त, वेदना जुक्त करना चाहें तो जीवन आपका चल मगर आनंद युक्त जीवन वितीत करना चाहें और कोई कटिन साधना नहीं है एक गंटा बहुत डिफिकल्ट नहीं है जदा बहुत ज़्यादा दूर नहीं है और एक दिन में ही आपको जदी आवाज इसपश्ट सुनाई देगी ही गारंटी के साथ देगी ही क्योंकि ये सार यंत्र पूरे लामा वामांग के उस साधना से सिद्ध हैं इस प्रकार से सिद्धी प्रद्यंत्र बंद नहीं सकते बनाए नहीं जा सकते यह तो आप किसी भी चीज को किसी भी रूप में कह सकते हैं मैंने आपको प्रारंब में कहा था कि जो व्यक्ति जैसा होता है उसके ओ और है मनने आपको लोटों पर फ्राउड होगा कि तो आपको मनने गंदगी है तो आपके मनने हर जगती बहुत यह बिचारी आई-एसी है तो समझने चाहिए कि यह दोस मुझे है आपको ऐसा ही परिक्षा कर सकते हैं जब आप ऐसा बोटे समय चाहिए यह में नियूंता ही य में फ्रॉड करता ही हूँ मैंने अपनी पूरी क्षमता के साथ सेष्टम जंत्र और सामिक दिया और सेष्टम मंत्र दिया है पूरी इसकी साधना विजी समझाई है और मुझे निस्टितू से भरोसा है कि आप इस साधना को सम्पन्द करेंगे मैं आपको आशीरवात देता हों की आपकी जीवन सम्पन्द करता है कि सामने माला रख देजिए और माला की बीच में दोनों । चीज़ों पर इंदूं विजी माला का घहरा बणके जीए माला मोडी मत जितना घहरा बनता उतना घिरव पूरा को करोकर माला को डबल मत करिये पहले आज से जल लेकर के दाईने आसे अपने शरीर को पुष्टर करें ओम पवित्र पवित्रोवा सर्वावस्थां गतोपिवा यहस मरेत पुंडरी का अक्षम सभाईया भिमतरम सुचे पुंडरी का क्षाय नमहां सिखा बंदनम मानस्तों कितने माना आज़की मानो बोखु मानो अस्वेखुरिक मानो वीर अंदभामिनों पवित्रयामी साम मर्हीम आत्म तुक्ति पुल्यामी वाम रीम साम देथ कुम सुध्यामी ताम अस्तव्रक्षालनम आदो लिजी अ चिखा बंदनम चोडिगांट लगादि आत्म जलीए संकल्प ओं विस्टोल विश्टोल विश्टोल भार पर से बढखंडे जम्मुदीपे शानिमांस आके बोद्धाव तर्सम्षम्षमी प्रफ्रम्षम्षम्षम्ष्पा स्रकास और श्राण मुश्ण कर्ण मुश्ण के वासे भायाराज द्वारे सर्वत्र यसा विजीय अलाबादी प्रसवारिश्या सपतरुष्या सबानुष्या अखेली कुटम सहितर्ष्या सबसो समस्त भय वव्यादी जरापीडा मत्ति प्रहाद्वारा आई उधास्वां थाम महां हम अमुग गोत्रोत पंदों हम अमुग सर्मा हम ताम पुर्वा लामा सिद्यमति लामा मंत्रियन सवां टियाद बॉक्या सबस्तों हम प्रतिक्षण भब ताम संपर्द सम्पर्द हें चोड़ी अमिले मंत्रों से पूझदल लोग अ विश्राशन में बेट जाए जैसा इचरों मान जी बैठने नोदों उठतें मोड़कर एडियों के उपर बैठ से एडियों पर या एडियों खोल करते हैं जिसमें आप इजी बैठ से तिबती भासा और चीनी भासा करीब करीब मिलती हुई है बहुत ही थोड़ा सांतर है यह से गुजराती राजस्थान यह बहुत थोड़ा सांतर है उसी प्रकास से चीनी भासा और तिबती भासा करीब करीब एक जैसी है इसलिए मैं उसी मंत्र से इस यंत्र को आप से संब्ध वोत्र अमक्त नाम से यह पूर्ण शिद्धी युक्ति आप सफ़लताप्त कर सके इसलिए मने बोला है जैसा मने बता है उस पर गार से आप बैठ जाएं उटने पर आप पाउं रखके और दोनों हाथ खोल करके अम्लिया खुली हुई है जैसे आप सब्सक्राइब कर सके इसलिए खुली हुई हुई है धर आप सब्सक्राइब कर समय के और मुदाच सब्सक्राइब युच्छ छी आप समय काच्छि ऑ् Capiम युटा आक्रलूद क्राइब आर रखना है जहां चाईज्ग आरप्त आर र täll श्यां रषंग र्यां धिंग मध घुenizजम ओ ref आत्य आत्य आत्यार्व मर शौर phenomena ड्योन हर उन्यार्व है कि ओर आत्या नारल ए मंचlar मुण। आत्य आत्यार्व ग अप्मर वे। आत्यार्वां चे रही ऑनिल्वों थात्यार्र पी जोन्दी ऊत्यार्व मत्या 15. चाम तुम्हाम तुंभी माणि पूर्वाद तुम्हां दें खेरिये तो तिबतिबासा है और उसी कंसे बोली जाएगी मैं आपको आशिर्वात देता हूँ कि आपको सफलता मिले आपको सिद्धी मिले और जीवन का आप पूर्ण आनन्द प्रापोस झाल, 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 झाल.